Hey guys, welcome to my YouTube channel, Dear Pari. Subscribe to my channel and hit the bell icon to get all notifications. Do like, comment, share and save the video.
Friends, आज की वीडियो में हम BSc third year fifth semester physical chemistry के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। सारे जो भी 2023 एग्जाम्स में आने की ज़्यादा ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं। आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस बताऊंगी वो 100% एग्जाम्स में आएंगे ही आएंगे। तो ये किस किस यूनिवर्सिटीज़ के लिए हैं? MDU Rohtak, IGU Mirpur, CBLU Bhiwani, KUK and other universities. जो भी स्टूडेंट्स मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि आने आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप जल्दी से जल्दी वीडियो को देख लो। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जो फिजिकल केमिस्ट्री का एग्ज़ाम होता है उसका आप उसका आप सभी को फॉर्मेट पता है? मीन्स किस फॉर्मेट में हमारा एग्ज़ाम आता है? एग्ज़ाम में क्या होती है, चार सेक्शंस होते हैं। उसके अलावा जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है उसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जो चारों सेक्शंस होते हैं उनमें दो दो क्वेश्चन होते हैं। उन दो दो क्वेश्चन के दो दो पार्ट भी हो सकते हैं या फिर तीन पार्ट भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो उन दो क्वेश्चन में से आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन करना होता है। तो हम देख लेते हैं कि सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो हमारे क्वेश्चन हैं वो क्या क्या है। तो सबसे पहले तो सेक्शन ए के हमारे क्या क्या क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो हमारा यही है कि eigen values and eigen function with derivation आपको अच्छे से याद करना है। ये तीन नंबर में हर साल पूछा जाता है, ठीक है। तो एक पार्ट तो हमारा यहीं से कंप्लीट हो जाता है। दूसरा पार्ट फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक नंबर में भी पूछा जाता है शॉर्ट क्वेश्चंस में, और तीन नंबर में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी आपको पढ़ने हैं। इसके अलावा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अलावा एक और इफेक्ट होता है कॉम्पटन इफेक्ट, इसको भी एक नंबर में या फिर तीन नंबर में कई बार पूछा जाता है, तो इसको आप अच्छे से कर लेना, ठीक है। क्वांटम मैकेनिक्स के पोस्टुलेट्स पढ़ने हैं। क्वांटम मैकेनिक्स के पोस्टुलेट तीन नंबर में हर साल पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दोनों हर साल रिपीटेड वे में पूछे जाते हैं। दो पार्ट हमारे यहीं से कंप्लीट हो जाते हैं। इसके अलावा जो और क्वेश्चन पूछे जाते हैं पार्ट्स में वो क्या है, explain the role of operators in quantum mechanics. इसको विद एग्जांपल पूछा जाता है। इसके जितने भी ऑपरेटर्स हैं उसको अच्छे से पढ़ लेना, या फिर नाम के साथ भी पूछ लेते हैं कि what is Hamiltonian operator in quantum mechanics. इसको तीन नंबर में भी पूछ लेते हैं, या फिर जो इनके ऑपरेटर्स के नाम देके एक नंबर में भी शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है इसको, ठीक है। इसके अलावा state and derive Planck's radiation law, ये हमारा तीन नंबर का क्वेश्चन है। अगर प्लैंक प्लैंक्स रेडिएशन लॉ की डेफिनेशन पूछ लेते हैं तो एक नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा।
इसके अलावा किरचॉफ लॉ को भी आपको विद प्रूफ करना है, क्योंकि किरचॉफ लॉ जब भी पूछा जाता है उसके साथ उसका प्रूफ पूछा जाता है कि explain Kirchhoff law with proof. तो यहाँ पे भी ये हमारा 3 नंबर का क्वेश्चन हो जाता है। इसके अलावा जो एक और क्वेश्चन है जो हर साल तो आता नहीं, लेकिन आपको पढ़ के जाना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी इसके आने के चांसेस ज़्यादा हो जाती हैं और ये पिछले 1-2 साल में नहीं आए हैं, तो अब की बार इसके आने के चांसेस और भी ज़्यादा हैं। क्या क्वेश्चन हमारा, describe spectral distribution of black body radiation, और ये 3 नंबर में पूछा जाता है। तो ए सेक्शन में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। इन क्वेश्चन के अलावा और बाकी कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इन्हीं के अंदर से आपका ए सेक्शन कंप्लीट हो जाता है। अब हम चलते हैं बी सेक्शन की ओर। बी सेक्शन में जो सबसे ज्यादा मोस्ट टाइम्स पूछा जाने वाला रिपीटेड क्वेश्चन है डाइपोल मोमेंट। 3 नंबर में ये हमारा क्वेश्चन आएगा। डाइपोल मोमेंट के साथ डाइपोल मोमेंट के यूज भी पूछ लेते हैं कि डाइपोल मोमेंट को क्यों यूज किया जाता है। कई बार इसको सिंस ट्रांस के लिए भी यूज किया जाता है, मीन्स मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर के लिए यूज किया जाता है। तो डाइपोल मोमेंट को उसके साथ उसके यूज भी याद कर लेना, जो भी 2-4 इसके यूज हो सारे याद कर लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is dipole moment and give its use in the determination of structure of compounds. इसके साथ साथ कई बार पूछा जाता है कि how it can be determined by refractive method. तो या तो ये पूछा जाएगा या फिर ये पूछा जाएगा, हमारा 3 नंबर का क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, इसके अलावा क्लोसियस मोजोटी इक्वेशन, इसको विद डेरिवेशन याद कर लेना, क्योंकि ये भी हर साल रिपीटेड वे में पूछी जाती है। डाइपोल मोमेंट भी अच्छे से याद कर लेना, ये भी बार बार पूछा जाता है। क्लोजियस मोजोटी इक्वेशन भी बार बार पूछी जाती है, तो ये भी बिल्कुल अच्छे से याद कर लेना। इसके अलावा मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी, या तो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी को 1 नंबर में पूछ लेंगे या फिर इसके साथ इसकी एप्लीकेशन पूछ लेंगे तो भी 3 नंबर का क्वेश्चन है, या फिर मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी को डिटरमाइन करने के लिए जो हमारा गोएज मेथड है, ये मैंने बताया था इनऑर्गेनिक के पेपर में भी हर साल आता है और यहाँ पे भी रिपीटेड वे में हर साल आता है, तो ये हमारा 3 नंबर का क्वेश्चन है। इसके अलावा जो मैग्नेटिक परमेबिलिटी है उसकी भी डेफिनेशन अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि कई बार मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी और मैग्नेटिक परमेबिलिटी के बीच में रिलेशनशिप पूछ लिया जाता है 3 नंबर में। तो एक क्वेश्चन तो यहाँ से पक्का आएगा, या तो इसके साथ इसकी एप्लीकेशन पूछ लेंगे या इसका मेथड पूछ लेंगे या फिर दोनों के बीच में रिलेशनशिप पूछ लेंगे, तो यहाँ से आपके तीनों पार्ट हो जाए। तो इसके अलावा इस सेक्शन में कई बार न्यूमेरिकल भी आ जाता है, जिसमें कि पूछ लिया जाता है कि कैलकुलेट परसेंट आयोनिक कैरेक्टर, तो यहाँ पे परसेंट आयोनिक कैरेक्टर को कैलकुलेट करने का न्यूमेरिकल कई बार पूछा जाता है और इसको देख लेना कि परसेंट आयोनिक कैरेक्टर, या फिर ये भी पूछा जाता है कि डाइपोल मोमेंट है, यहाँ पे मैग्नेटिक मोमेंट है, उसको भी कैलकुलेट करो। ठीक है, तो यहाँ से आप न्यूमेरिकल भी तैयार कर लेना, तीन या दो नंबर में पक्का पूछा जाएगा। एक दो बार डिफरेंस पूछ लिया जाता है कि what is internal and external compensation, ये भी तीन नंबर में आ जाता, तो ये क्वेश्चन भी पढ़ लेना। इसके अलावा give relationship between magnetic moment and number of unpaired electron, ये भी दो तीन साल में एक बार पूछा जाता है, हर साल नहीं आता है, तो ये भी एक बार रिवीजन कर लेना। इसके अलावा एंगल ऑफ रोटेशन को एक नंबर में पूछ लिया जाता है। अगर इसके साथ इसके फैक्टर्स या फिर एक्सप्रेशन फॉर स्पेसिफिक रोटेशन को पूछेंगे तो ये क्वेश्चन भी हमारा तीन नंबर का हो जाता है। तो ये सारे आप पार्ट्स कर लेना। ठीक है, तो यहाँ से हमारा बी सेक्शन भी कंप्लीट हो जाता है। जितना मैंने बताया अगर इतना सारा पढ़ लोगे तो आपका पेपर बिल्कुल पूरा हो जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं सी सेक्शन में। तो सी सेक्शन के क्या क्या क्वेश्चंस हैं। एक तो साउंड टू नॉइज रेशियो, जो यहाँ पे एक नंबर में भी पूछ लिया जाता है और तीन नंबर में भी पूछ लिया जाता है। अगर तीन नंबर में पूछ लिया जाएगा तो इसके अच्छे से कंप्लीट एक्सप्लेन करना पड़ेगा, आपको इसके रूल्स भी लिखने पड़ेंगे। ठीक है, intensity and line width of spectra, ये जो क्वेश्चन है उसको एक एक नंबर में पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो intensity and line width of spectra को भी पढ़ लेना। रिजोल्विंग पावर को भी एक नंबर में पूछ लिया जाता है। डिग्री ऑफ फ्रीडम को भी एक नंबर में पूछ लिया जाता है। इस सेक्शन में जो क्वेश्चंस आते हैं वो ज्यादातर एक एक नंबर के तीन क्वेश्चन करके एक पार्ट बना देंगे कि define the all terms, and हो सकता है तीन नंबर में भी पूछ लिया जाए कि एक्सप्रेशन फॉर रोटेशनल एनर्जी, इसको तीन नंबर में पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पे तीन नंबर में भी क्वेश्चन आने के चांसेस और एक एक नंबर के क्वेश्चन आने के ज्यादा चांसेस हैं। तो ये जो डेफिनेशन है, टर्म्स मैंने बताई है, इनको अच्छे से पढ़ लेना। What are the advantages of Raman spectroscopy over rotational spectroscopy, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है तीन नंबर में। तो यहाँ से ये जो क्वेश्चन है इसको भी अच्छे से पढ़ लेना। और ये जो मैंने टर्म्स बताई ये भी हर साल पूछी जाती हैं, तो इन सभी टर्म्स को भी अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि ये जो चार टर्म्स बताई हैं, चार पांच, इन सब में से तीन टर्म तो पक्का पूछी जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ से एक पार्ट हो गया। एक पार्ट में पूछा जाएगा कि रोटेशनल एनर्जी फॉर एक्सप्रेशन बताओ। इसके अलावा what are the advantages of Raman spectroscopy over rotational spectroscopy, ये भी तीन नंबर में आता है। इसके अलावा या तो न्यूमेरिकल आ जाएंगे या फिर सिलेक्शन रूल्स को भी पूछा जाता है तीन नंबर में। और जो यहाँ से न्यूमेरिकल बनता है वो भी हमारा तीन नंबर का बनता है। तो सी सेक्शन में हमने देख लिया कि कौन कौन से पार्ट आएंगे, ये सारे पार्ट्स अच्छे से कवर कर लेना। ठीक है, जिससे हमारा सी सेक्शन भी क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं डी सेक्शन में। डी सेक्शन में कौन कौन से क्वेश्चन जो हर साल पूछे जाते हैं।
तो डी सेक्शन में एक तो सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि बोर्न ओपेनहाइमर अप्रोक्सीमेशन ये हर साल आता है और इसको, इसके साथ साथ इसका डायग्राम भी बना के आना अच्छे से। तो ये तीन नंबर का क्वेश्चन तो आपका पक्का हो गया यहाँ से, क्योंकि ये तो आएगा ही आएगा गारंटीड। इसके अलावा रेलिंग एंड रमन स्कैटरिंग में डिफरेंस पूछ लिया जाता है कि what is Rayleigh and Raman scattering, या तो एक नंबर में आ जाएगा शॉर्ट क्वेश्चन में या फिर तीन नंबर में भी आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी अच्छे से कर लेना। Raman effect on the basis of polarization of molecules, ये भी हमारा तीन नंबर का क्वेश्चन है, कई बार आ जाता है। इसके अलावा ऑसिलेटर्स भी पढ़ने हैं आपको, हार्मोनिक भी एंड एनहार्मोनिक भी। जो एनहार्मोनिक ऑसिलेटर है उसका एक्सप्रेशन भी कई बार पूछा गया है, तो इनके साथ इनके एक्सप्रेशन भी कर लेना, ठीक है। तो हमारे तीन क्वेश्चन तो यहाँ से कंप्लीट हो ही जाते हैं। एक तो ये आएगा इन दोनों में से, या तो ये तो एक नंबर में भी आ सकता है और तीन नंबर में भी आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा Raman effect on the basis of polarization of molecules, harmonic and anharmonic oscillator with expression. Next question हमारा हो जाता है कि rotational and vibrational Raman spectra of diatomic molecules, ये क्वेश्चन भी हर साल पूछा गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी बिल्कुल रट लेना क्योंकि ये भी आएगा। एक तो ये बिल्कुल हर साल पूछा जाता है कि ये हर साल पूछा जाता है। इसके अलावा जो ऑसिलेटर्स के एक्सप्रेशन भी कर लेना, ठीक है। और डिग्री ऑफ फ्रीडम, ये मैंने ऊपर वाले सेक्शन में भी बताया था कि एक नंबर में पूछा जाता है और यहाँ पे भी ये डिग्री ऑफ फ्रीडम कई बार पूछा गया। डिग्री ऑफ फ्रीडम के साथ साथ लीनियर एंड नॉन लीनियर को भी पूछा जाता है। इनकी कैलकुलेट करनी पूछ लेते हैं कि लीनियर की डिग्री ऑफ फ्रीडम कैलकुलेट करो या फिर नॉन लीनियर की, ठीक है। तो ये डिग्री ऑफ फ्रीडम तो एक नंबर में भी आएगा और ये क्वेश्चन हमारा तीन नंबर में आ सकता है। इसके अलावा describe the factors that influence vibrational frequencies, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है तीन नंबर में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी अच्छे से पूछ, ये क्वेश्चन भी अच्छे से याद कर लेना। एंड इस सेक्शन का लास्ट वन क्वेश्चन क्या है, experimental setup of Raman spectroscopy, हर तीसरे साल पूछा जाता है, हर साल नहीं आता लेकिन एक साल छोड़ के एक साल ये क्वेश्चन पक्का आता है। तो ये भी हमारा तीन नंबर का क्वेश्चन है और इसको विद डायग्राम करके आना आपको, ठीक है। तो इसके साथ इसका डायग्राम भी अच्छे से करना है। तो यहाँ से हमने डी सेक्शन भी अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। जितने भी मैंने क्वेश्चंस बताए हैं ये सारे अच्छे से पढ़ लेना, जिससे कि आपका Physical Chemistry का क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा अटेम्प्ट हो जाएगा। एक एक नंबर के भी बता दिए मैंने, तीन तीन नंबर के भी बता दिए, न्यूमेरिकल भी बता दिए कि कहाँ से आएँगे। तो आज की वीडियो में जितना मैंने बताया है सारा अच्छे से कवर कर लेना। Physical Chemistry का आपका पेपर कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.